दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Techno GF में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा, यदि आप Dream 11 खेलते हैं तो Dream 11 में Balance Pitch क्या होता है दोस्तों, और Balance Pitch जब भी होगा तो हम किस तरह से टीम बनाएंगे, बैट्समैन के पक्ष में जाना चाहिए या फिर बॉलर के पक्ष में जाना चाहिए Balance Pitch के वजह से, तो ये क्या है दोस्तों, ये पूरा डिटेल में आज आपको बताऊंगा। वीडियो को पूरा एंड तक देखना, वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को Subscribe कर लेना। दोस्तों आज मैं आपको Balance Pitch के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं, ताकि आप अच्छे से इन्फॉर्मेशन लेने के बाद अच्छे से टीम बनाइए और टीम बनाने के बाद एक करोड़ तीस लाख पच्चीस लाख जो भी विनिंग प्राइज है वो आप अच्छे से जीत पाएँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना Dream 11 एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब दोस्तों मैंने यहाँ पर Dream 11 एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। अब दोस्तों जो भी मैच आपको खेलना है, सपोज यहाँ पर देखिए अभी ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका का एक मैच होने वाला है दोस्तों, ठीक है, ये मैच अभी होने वाला है, ठीक है। तो इस मैच का हम जानेंगे कि क्या है पिच रिपोर्ट, और अगर Balance Pitch है तो Balance Pitch क्या होता है, कैसे टीम बनाना है, इसी बारे में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैंने आपको बताया था कि आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है फ़ैन कोड। ये आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन कर लीजिए दोस्तों। अगर आपको पिच रिपोर्ट अच्छे से देखना है पूरा डिटेल में तो इसी एप्लीकेशन के थ्रू आप अच्छे से देख पाएंगे, ठीक है। एप्लीकेशन मैंने ओपन कर लिया है दोस्तों। एप्लीकेशन ओपन होने के बाद आपको इस लाइन में दोस्तों टोटल मैच आपको दिख जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका का जो मैच था उसका हमको डिटेल देखना है। तो यहाँ देखिए आ चुका है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका का मैच, ठीक है। तो इस मैच पे दोस्तों यहाँ जो ऑस्ट्रेलिया का और श्रीलंका का मैच है इस पे क्लिक कर लेना है। इस पे हम दोस्तों जैसे ही क्लिक किए दोस्तों देखिए आपके सामने इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, नीचे आना है और यहाँ देखिए लिखा हुआ है एक्सपर्ट एनालिसिस। तो इस पे हम जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है Balance Pitch. तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको लिखा हुआ है बैटिंग पिच जीरो परसेंट, बॉलिंग पिच तैंतीस परसेंट और यहाँ पर जो लिखा हुआ है Balance Pitch सड़सठ परसेंट। तो अब हम कैसे जानेंगे कि ये Balance Pitch क्या होता है दोस्तों और कैसे हम टीम लगाएंगे। तो यार सबसे पहले जब भी आपको Balance Pitch दिखाए, ठीक है, तो आपको करना क्या है, नीचे देखना है आपको। यहाँ देखिए पिच इज गुड फॉर, मतलब किसके लिए बेटर है। यहाँ देखिए पेसर है चालीस परसेंट, स्पिनर है सिक्सटी परसेंट। जब भी आपको Balance Pitch दिखाए तो आपको यहाँ देखना है, अगर यहाँ पे स्पिनर सिक्सटी परसेंट है और पेसर चालीस परसेंट है तो सबसे पहले अपने टीम में स्पिनर को ज़्यादा रखना है। उसके बाद आपको इंतज़ार करना है टॉस का। अगर टॉस जीत के बैटिंग लेता है पहले तो समझ जाना बैटिंग पिच है, बैटिंग को सपोर्ट करेगा। अगर बॉलिंग करता है पहले टॉस जीतने के बाद तो समझ जाना दोस्तों कि बॉलर को सपोर्ट करेगा, ठीक है। यहाँ पे टोटली आपको डिपेंड रहना है टॉस पे। टॉस जीत के पहले क्या लेता है आपको उसी के साथ जाना है, ठीक है। अब बैलेंस में दोस्तों ये है कि, कि आपको बैटिंग को भी सपोर्ट कर सकता है और बॉलिंग को भी सपोर्ट कर सकता है पिच, लेकिन आपको फाइनल डिसीजन तब लेना है जब लाइन आउट होगा, क्योंकि लाइन आउट के बाद जो कैप्टन होता है वो टॉस जीतने का इंतजार रहता है। जो भी कैप्टन टॉस जीतता है दोस्तों, अगर वो बैटिंग लेता है पहले टॉस जीतने के बाद तो समझ जाना कि बैटिंग को सपोर्ट करेगा ये पिच, ठीक है। अगर वो पहले बॉलिंग करता है तो समझ जाना कि बॉलिंग को सपोर्ट करता है, ठीक है। तो जब भी Balance Pitch दिखाए तो सबसे पहले आपको यहाँ पे बॉलिंग देखना है और उसके बाद टॉस का इंतजार करना है। अगर टॉस जीत के जो भी टीम डिसीजन लेती है आप उसके साथ चले जाना है। अगर बैटिंग पिच है तो आपको यहाँ पे सात या छः बैट्समैन ले लेना है और यहाँ पे पाँच बॉलर ले लेना है ऑलराउंडर मिला के, मतलब तीन ही बॉलर लेना है और दो ऑलराउंडर लेके टीम बनाना है। अगर बॉलिंग पिच है, पहले बॉलिंग टॉस जीत के पहले बॉलिंग करती है तब आपको पाँच बॉलर दो ऑलराउंडर सात हो गया और यहाँ पे तीन बैट्समैन ले लेना है, एक विकेट कीपर लेना है। तो इस तरह से आप कॉम्बिनेशन करके अच्छे से टीम लगा सकते हैं। तो गाइज इस तरह से आप Balance Pitch को फाइंड करके आप अच्छे से टीम लगा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों में शेयर करना, चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलता हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।